प्रशंद 3, सिद्ध कीजे की y बराबर c-x अपोन 1 प्लस cx अउतल समीकरण 1 प्लस x स्क्वाइर इंटू dy by dx प्लस 1 प्लस y स्क्वाइर बराबर 0 का हल है, यहां दिया है y बराबर है c-x अपोन 1 प्लस cx इसको हम समीकरण 1 एक ले लिते हैं और अब हम dy by dx का मान निकालते हैं, तो dy by dx क्या हो जाएगा, इस पस्ट है कि यह u upon v का रूप है, यहां हम अउकलन करने के लिए 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर करेंगे, यहां आ जाएगा 1 प्लस cx इंटू अउकलन करना है c-x का, तो माइनस एक लागिया, माइनस किया, जो कि सूतर में है, c-x इंटू अउकलन करना है 1 प्लस cx का, तो 1 का तो हो गया 0, cx का हो गया c, यह हमें प्राप्त हुआ, तो सल कर लेते हैं इसको, तो माइनस का एक, माइनस cx, यहां हो गया, माइनस c2, यहां हो गया, माइनस और माइनस हो गया, प्लस का cx, अपोन 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर, यह हमें प्राप्त हुआ, माइनस cx और प्लस cx कैंसल हो गया, मान आ गया, माइनस का कॉमन ले ले, 1 प्लस c2 अपोन 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर, यह हमें dy by dx का मान प्राप्त हुआ, अब हमको अउखल समीकरण देखना है, तो अउखल समीकरण में left hand side को ले लेते हैं, LHS बराबर क्या हो गया, 1 प्लस x स्क्वाइर इंटू, dy by dx का मान यह लिख सकते हैं, माइनस यहां ले ले, 1 प्लस c2 अपोन 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर, प्लस 1 प्लस y स्क्वाइर, इसका स्क्वाइर कर दूँ में, c माइनस x का स्क्वाइर, और यहां आ गया, 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर, यह हमें left hand side मिलता है, इसको अब हमें सरल करना है, तो 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर, इस ब्रेकित का भी लगुत्तम आ गया, मैं एक साथ इसको सरल कर लेता हूँ, तो 1 प्लस cx का हुल स्क्वाइर, यह तो हमारा लगुत्तम आया, जो मैंने बहार ले लिया, यहां क्या बचेगा, माइनस का 1 प्लस x स्क्वाइर इंटू 1 प्लस c स्क्वाइर, प्लस इस ब्रेकित को देखें, तो 1 प्लस cx का स्क्वाइर, प्लस c माइनस x का स्क्वाइर, यह हमें प्राप्त होता है, अब हमको इसको सरल करना है, तो 1 प्लस cx का गुल स्क्वाइर, रेकित को शरल करें, तो माइनस बहार है, यह हो गया, 1 minus c square 1 minus c square minus बहार है तो हम इसको एक बार पहले इन दोनों को गुणा कर लेते हैं plus x square plus x square c square plus रेकित को शरल किया 1 plus c square x square plus 2 c x plus c square plus x square minus 2 c x ऐसा हमें प्राप्त हुआ minus 2 c x और plus 2 c x cancel हो गए अर्थात मान के आ गया 1 upon 1 plus c x का वोली square बढ़ा ब्रेकित बनाया minus से अब हम बुना कर देते हैं तो minus 1 minus c square minus x square minus x square c square plus का 1 plus c square x square plus c square plus x square ऐसा हमें प्राप्त हुआ minus 1 minus c square minus c square plus c square minus x square plus x square minus x square c square plus c square x square इस ब्रेकित का मान 0 हो गया 0 किसी भी संख्या से गुना हो तो 0 होता है तो मान आ गया 0 जो की हमारा यहां right hand side right hand side में आउकल समीकर्ण में हमें 0 मिला है तो left hand side equal to right hand side हम पा रहे हैं तो अतह y बराबर c minus x अपॉन प्लस cx दिये गए आउकल समीकर्ण का हल है इती सित्व